नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पे आप सभी दर्सकों का बहुत बहुत स्वागत है तो आज हम बनाएंगे चीजलिंग, यह बनाना बहुत ही असान है, जैसे आप निमकी बनाते हैं, बस इसका साइज बहुत चोटा-चोटा होता है और इसमें चीज मिलता है, तो सबसे पहले एक बाउल मैदा ले लेंगे, वन फोर्थ स्पून ले लेंगे, खाने वाला सोडा, चुटकी भर नमक, और दो चमच बटर लेंगे भरके, सॉल्टेट बटर है, इसलिए नमक हिसाब से ही डालें, बहुत हलका डालें, और दो बड़े चमच प्रोसेस चीज, चीज डालने से इसका नाम चीजलिंग हो गया, अब ये सब को अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे, मिलाएंगे, दोनों हाथों के तलहती से, इसे बढ़ियां से मिलाना है, ताकि चीज, बटर, सब मैदा में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, इसे अच्छी तरह से हमें तलहती के बीच में डाल करके, अच्छा से इस सिरप कर लेना है, और दूज डाल करके थोड़ा-थोड़ा इसका एक डो बनाना है, नहीं सॉप्ट होना चाहिए, नहीं हाड होना चाहिए, और दस मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे हम, दस मिनट के बाद, फिर से इसे सॉप्ट कर लेंगे, अब इस डो को तीन से चार भाग में बाट करके, इससे अच्छी तरह से एक बॉल बना करके, हमें रोटी की तरह पतला रोटी बेलना है, बिल्कुल जितना पतला रहेगा, उतना ही अच्छा ये सॉफ्ट बनेगा, बिल्कुल पतला रोटी बनाना है, हमारा रोटी बन करते जार हो गया, चाकू के हेल्प से हमें पतला पतला हमें कट कर लेना है, स्कॉायर में, बहुत ही छोटा साइज का ये बनता है, इसे बहुत साधानी से हमें एक समान कट कर लेना है, चौकोर में, अगर आपका मन हो तो आप डाइमंड सेप का भी बना सकते हैं, चाकू के सहाइता से ही इसे हम, धीरे-धीरे प्लेट में निकाल लेंगे, ये बनाना बहुत ही असान है, बहुत कम समय में बनने वाला स्नेक्स है ये, चाय के साथ बहुत ही अच्छा लगता है, चीज से इसका टेस्ट बहुत दूगना बढ़ जाता है, बिल्कुल सॉफ्ट हो सा बनता है, बच्छों को जादा ही पसंद आता है, मेरे बच्छों को बहुत पसंद आता है, अभी हमारा कट के त्यार हो गया है, अब हम इसे फ्राइ करेंगे, फ्राइ करने के लिए हमें गैस ओन करना होगा और तेल को गर्म करना होगा, मीडियम फ्लेम में इसे हमें तलना है, और इसमें जल्दिवाजी नहीं करेना तो यह कच्छा ही रह जाएगा, इसे धीमी आज में गोल्डेन कलर होने तक हमें इसे फ्राइ करना है, और हमेशा चलाते रहना है नहीं तो अगर पांस सेकेंड के लिए भी अगर एक तरफ छोड़ दीजेगा तो एक तरफ रेड हो जाएगा एक तरफ वाइट रहेगा इसलिए इसे हमें लगातार चलाते रहना है अब हमारा एक गोल्डन कलर हो गया है अब इसे निकाल लेंगे तेल से बाकी और भी है जो भी इसे उसी तरह से हमें तल करके फ्राई करके निकालना है एक बार ज़रूर से ट्राई किजिएगा दोस्तों ये अलग तरह का नमकीन है बहुत ही टिस्टी होता है बहुत ही खास्ता भी होता है ये अब ये भी गोल्डन हो गया हमारा जाता फ्राई नहीं करना है इसे हो गया अब इसे हम निकाल लेंगे हम ये बन के तैयार हो गया अब साम के चाय के साथ आप आरामसी से खा सकते हैं अगर आपको ये रेसिपी अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए कम कमेंट्स कीजिए और सेयर कीजिए ये हमने कुछ डायमेंड सेप का काटिंग करके बनाया था अब स्वाइब